तो हाई दिस इस प्रभाद रेंग आज की इस वीडियों रिव्यू कर रहे होंगे एनाइटी अरुनाचल प्रदेश नेशनल इंस्टिट्यूट ऑफ टेक्नोलजी अरुनाचल प्रदेश की तो एनाइटी अरुनाचल प्रदेश हमारे जोट अरुनाचल प्रदेश में स्थे से गवर्मेंट इंजिनेरिंग कॉलेज जिसकी स्थापना 2010 में हुई थी बात कर ले राइट रैंकिंग की तो 2023 में से 101 से 150 इन इर इंजिनेरिंग रैंक्मेंट के बीच रखा गया है और इसी के साथ ही साथ इनका पर्मनेंट केमपस कैसा है क्या कुछ है सारी वीडियो में आगे डिसकस कर रहे होंगे लेकिन सबसे पहले इनका इंटरेट पर जितना भी डेट अविलेबल है लाइक प्लेस्मेंट एडिशन प्रोसेस का टॉ थोड़ा बहुत जो ऑफिशली डेट अवेलेबल था उन सारी चीजों का मदद लेकर हम इस कॉलेज के प्लेस्मेंट को थोड़ा बहुत एनलाइज करने कोसिस कर रहे होंगे तो सबसे पहली बात 2022 का ऑफिशल डेटा है कि प्लेस्मेंट परसेंटेज क्या कुछ रहा किस ब सबसे पहले 2020 के अगर एवरेज पैकेज की बात कर ले तो 6.2 LPA 2021 में 6.89 LPA और 2022 में आपका एवरेज पैकेज रहा था 8.5 LPA वही हाईएस पैकेज की बात कर ले तो 2020 में 12 LPA 2021 में 16 LPA और 2022 में 24 LPA प्लेस्मेंट परसेंटेज की बात कर ले तो सबसे पहले रहा था 46.78 परसेंट आपका 2020 में 2021 में 72.31 और 2022 में 78.92 तो使 Int. परसेंटेज भी हमें दीरे दीरे मनला ओवर्राल चाहे वहाइज पैकेज हो और एवरेज पैकेज हो प्लेस्मेंट परसेंटेज हो हर चीज में एक सि में गाल लिया जो कि नॉर्थ इस्टन ही है और उपर से 2010 में ही खुले है उसके बावजूद भी काफी बढ़िया placement records दिखा रहे हैं बट अगर इस college की बात कर ले तो हम यह दो factors अगर consider करके चले पहला नॉर्थ इस्ट में और दूसरा 2010 में खुला है नया नया है तो उस हिसाब से ना तो खराब है और नहीं बहुत अच्छा है मनलब decent placement अब इसका लेकर चल सकते हैं और अगर बात कर ले हम median package की तो median package आपका 2022 में रहा था 8.35 फिर से पीछे चलते हैं 2020 में 5.57 2021 में 6.5 और 2022 में 8.35 इन शॉट जिस rank पर आपको एक college मिल रहा है उस हिसाब से placements ओक्यों के हैं अब किस rank पर मिलता है क्या cutoff है सारी चीज़े वीडियो में आगे डिसकस कर रहे होंगे तो उससे पहले admission process की बात कर ले तो हर NIT की तरह पहले आपको जेमेंस का exam देना होगा और जेमेंस में जो भी rank बना है उसके basis पर आपको जो सा CSAP counseling में colleges और branches हो रहे होंगे बात कर ले cutoff की तो हमारे पास 2023 round 6 general general neutral category के cutoff का screenshot लगा हुआ है जैसे में अगर computer science engineering की बात कर ले तो home state में close हुआ था 1,36,432 और वहीं अगर हम बात कर ले अधर state में computer science engineering तो बंद हुआ था 29,087 rank तो आप देख सकते हो हर North Eastern NIT या फिर जो भी off side में located NITs है colleges है हर किसी में देखने को मिलता हो home state में काफी बढ़िया मतलब कम rank पर भी आपको colleges और branches देखने को मिल जाते है लेकिन वही अधर state के लिए competition काफी जादा रहता है जो कि इस college में भी देखने को मिला है अब अगर आपको हर round हर category हर year year cut off चाहिए तो college प्रवेस के website पर visit कर सकते हो बात कर लें fish structure की तो आपके सामने detail institute fee tuition fee hotel fee का screenshot लगा हुआ है अब mess fee में नहीं बताये गया तो on an average 25,000 पर semester mess fee मान कर चल सकते हैं तो हर NIT कितना है इस NIT पे भी आपका tuition fee 62,500 पर semester लग रहा होगा SCST candidate हो आपका कोई tuition fee नहीं लग रहा हो बाट बाकी सारे fee लग रहे होंगे in short अगर हम institute fee tuition fee hostel fee और 25,000 पर semester mess fee भी अगर मान कर चले तो अगर आपको कोई tuition fee में छूट नहीं मिल रहे है फिर भी चार साल का बीटेक 8 लग के आसपस हो जाएगा और अगर पूरा tuition fee छूट रहा है उस case में भी अगर institute fee tuition fee hostel में सब कुछ मिला दे तो तीन लाग के आसपस आपका पूरा चार साल का बीटेक इस college में निपड़ जाएगा तो finally हम कहुचते अपने college and hostel life वाले section पर जो की most abited section होता है तो सबसे पहली बात की बात कर लें इनके campus की तो 301 एकर का एक खुबसूरत भी बोल सकते हो facilities की कमी भी बोल सकते हो क्योंकि बात दरसल यह है कि मैंने इनके कुछ vlogs देखे जो इनहीं के PhD स्कॉलर ने अफ्लोड कर रखे थे youtube पे तो कुछ ऐसा मुझे campus दिखा कि entry होती है campus मे अब सुनोप है तो कहीं पर जैसे एक रोड है ऐसा चड़ रहा है कहीं पर कुछ मिल गया जैसे academic block मिल गया कहीं पर hospital मिल गया मनलब एक ही रोड पर चड़ते चड़ते कहीं hospital कहीं academic block कहीं canteen कहीं hostels तो चरहाथ बहुत ज़्यादा है एक दो रोड और उदर होंगे व्लॉग म को मिलने वाली है रात में हो सकता है डर लगे बट दिन में काफी खुबसरत न जा रहा होता है sports facility की बाहत करें तो कुछ grounds दिखें जो की well maintained नहीं थे बस खाली मैदान था थोड़े बहुत गास जब में उसी पे लोग football practice कर रहें यही सारी चीज़े थी बात कर लें hostels की तो फॉर बॉइज रखी सकते हैं और एक data मुझे मिला जिसमें online student review में भी लिख रखा है कि 3-seater rooms मिलते हैं और जो PhD scholar ने अपना वीडियो मनाया उन PhD scholar के रूम में भी 3-seater था तो मान कर चल सकते हैं कि चाहिए बीटे केंट प्येज़ी ओ त्री सीटर रूम हमें इस college में देखने हों मिलते हैं और अगर सब्सक्राइब होता है बट स्टुडेंट्स इनके खाने से एक और मैंने एक व्लॉग देखा तो उसी व्लॉग से मैं इस सारी चीज़े डेटा डिराइब करें बता रहा हूं कि मैस के खाने से काफी और इस चीज़ेए अब हैं और इसके बाद कुछ शॉप्स भी अवैलेबल है आपके कैम्पस के अंदर लेकिन वही बात है स्लोप बहुत ज्यादा है तो अगर आप पर नीचे आना पड़ेगा तो नीचे आते से तो ठीग है लेगिन उपर जाते से दिक्कत हो सकती है तो एक बढ़िया मात मुझे लगी कि बताया गया है कि सारे आठ बजे से लेकर सुबह सारे आठ से सामके सारे चार बजे तक हर एक घंटे के इंटरवल पर बस फैसिलीटी दी गई है जो कि आपके हॉस्पिटल जो कि आपके अकैडमिक बिल्डिंग होस्टल्स इन सारे जगों से होकर चलती है हर एक घंटे के इंटरवल पर तो अगर आप सुबह सारे आठ से सारे चार बजे आपको जहां भी जाना है इन सारे बस फैसिलीटी का आप यूज कर सकत सबसे पहला आपका अथुल्यम जो कि इनका एन्वल कल्चरल प्रेश्ट बताया गया है और अदो वेधी ऑनवल टेक्निकल पेस्ट और हासुरू से मैं एक पॉइंट जो बता रहा था कि टेंप्रारी कैंपस एक पर्मनेंट कैंपस है तो यह अभी इनका पर्मनेंट कैंप जोट अरोनाचल प्रोदेस में पढ़ रहे हैं और फैसिलिटीज के बारे में भी और बताना हो तो बात यहीं है कि धीरे-धीरे भी सेशन 315 किलो मेटर्स दूर और अगर नियरेस्ट एरपोर्ट की बात करें वो है लीलाबरी एरपोर्ट 96 किलो मेटर्स दूर तो यहीं सारी चीज़ है इस कॉलेज को लेकर अब कमेंट सेक्शन में लिक्कर बताएए और किस कॉलेज का और किस एनाइटी का किस आई इती ट्रि यह लिए अए लिए अपिजय है